नमस्ते बच्चों, हेलो दोस्तों, Education Ka Adda चैनल में आप सब लोगों का स्वागत है। और आइए पंचतंत्र की एक बहुत ही बेहतरीन कहानी, बहुत ही शिक्षाप्रद कहानी हम पढ़ने जा रहे हैं, जिसका शीर्षक आप सब देख रहे हैं यहाँ पर लिखा हुआ है गलत सोच। गलत सोच इस विषय पर आधारित यह जो है कहानी है। इस कहानी में हम सीखेंगे कि सूरत से ज़्यादा सीरत की अहमियत होती है, चेहरे की अपेक्षा आचरण की गुणवत्ता होती है, आचरण की महत्ता होती है। इस कहानी से हम सीखेंगे। तो आइए बिना देरी किए आज के इस वीडियो को हम प्रारंभ करते हैं। चलिए देखते हैं आखिर क्या है गलत सोच की ये कहानी। एक बारहसिंगा जब सरोवर के तट पर पानी पी रहा था, तब पानी में उसे अपना प्रतिबिंब दिखाई दिया। बारहसिंगा जानते हैं आप लोग बारहसिंगा? ये देखिए, ये है बारहसिंगा। हिरण जो होता है ना, कुछ उसके ऐसे प्रजाति होती होती हैं जिसमें बारह जो है सिंग लगे हुए होते हैं, उसको क्या कहते हैं? बारह सिंघा। तो ये बारह सिंघा जो है सरोवर के तट पर, सरोवर यानी होता है नदी, नदी के तट पर पानी पी रहा था, तभी उसको पानी में अपना प्रतिबिंब दिखाई दिया। प्रतिबिंब यानी पानी पर जो हमारा चेहरा दिखाई देता है, जैसे दर्पण पर हम जब देखते हैं तो हमारा चेहरा दिखाई देता है, वो भी क्या है? प्रतिबिंब है। तो उसी तरह एक प्रतिबिंब जो है पानी में भी बनता है। तो उस बारह सिंघे को अपना प्रतिबिंब दिखाई दिया। वह अपने सींगों को देखकर सोचने लगा, मेरे सींग कितने सुंदर हैं, इतने सुंदर सींग तो अन्य किसी जानवर के नहीं हैं। वो जब देखा अपने सींगों को, तो उसको सिंह को जब देखा तो ऐसा लगा कि अरे वाह, ऐसा सुंदर सिंह तो और किसी जानवर का नहीं है। फिर उसकी नजर अपने पैरों पर गई। पहले सिंह को देखा, फिर प्रतिबिंब में तो पूरा प्रतिबिंब दिखाई दे रहा था पानी में, तो पैरों पर उसकी नजर गई। अपने पतले और सूखे पैरों को देखकर वह बहुत दुखी हुआ। हिरण आप लोग देखे ना, पैर जो है बहुत पतला होता है, देखिए इसके पतले पतले पैर हैं। तो जब पैरों पर नजर गई, जब देखा उसने पैरों को, तो उसने वह जो है बहुत दुखी हुआ। उसने सोचा, मेरे पैर कितने दुबले पतले और फद्दे हैं, काश ये भी मेरे सिंह की तरह ही सुंदर होते। उसने जब अपने पैरों को देखा पतले दुबले, तो उसको ऐसा लगा कि अरे यार ये बहुत ही आ, खराब है, मेरी शोभा को नहीं बढ़ा रहा है।
इसको भी जो है मेरे सिंगों के समान, जैसा किसी का सिंग नहीं है उसी प्रकार होना था, अच्छा होना था। तभी उसे शेर के दहाड़ने की आवाज सुनाई दी। अब देखिए, उसको एक शेर के दहाड़ने की आवाज सुनाई दी। बारहसिंगा शेर के दहाड़ सुनकर तेजी से भागा। अब जैसे ही उसने आवाज सुनी तो उसने क्या की, तेजी से दौड़ लगाना प्रारंभ कर दिया। उसने पीछे मुड़कर देखा कि शेर उसके पीछे पड़ चुका था, अतः वह और तेजी से भागने लगा। जब देखा पीछे तो शेर उसके पीछे था तो और तेजी से भागने लगा। भागते भागते वह बीहड़ जंगल में निकल गया। बीहड़ जंगल यानी घने जंगल में पहुंच गया। वहां पहुंचकर उसे कुछ चैन मिला। जब जंगल में वह पहुंचा तो उसको अच्छा लगा। फिर वह सावधानी पूर्वक धीरे धीरे चलने लगा। तेजी से दौड़ा था इसलिए शेर से काफी आगे निकल गया था और जब उसने देखा तो शेर वहां पर दिखाई उसको नहीं दिया। तब सावधानी पूर्वक धीरे धीरे चलने लगा। अचानक ही उसके सींग एक पेड़ की टहनियों में फंस गए। जिसकी सुंदरता, जिसकी तारीफ, जिसकी बड़ाई वह कर रहा था, वही सींग देखिए अब क्या हो गया, पेड़ की टहनियों में। जंगल कैसा था, बीहड़ जंगल था, घने जंगल में गया था वो, तो वहां पर बहुत ज्यादा बेल वाले, नार वाले जो है पेड़ पौधे थे, तो उनके टहनियों में, वृक्षों की शाखाओं में उनका जो सिंग था वो फंस गया। बारहसिंगे ने बहुत कोशिश की लेकिन सिंग उन कटीली टहनियों से नहीं छुट पाया। सिंग कितने थे? बारह बारह सिंग थे, कांटों के समान थे, और वह जो है तनों में फंस गया, निकल नहीं पा रहा था। बारहसिंगे ने अब सोचा, अरे मैं तो अपने ही दुबले पतले और भद्दे पैरों को कोस रहा था, है ना। उसने अपनी ही बातों को याद की और कहा कि अरे मैं तो जो है अपने पैरों को जो पतले पतले दिखाई दे रहे थे उनको मैं कोस रहा था, वह अच्छा नहीं है बोल रहा था, लेकिन उन्हीं पैरों ने मुझे शेर का शिकार बनने से बचाया था। उसने महसूस किया कि जिसकी मैं बुराई कर रहा था उसी ने मेरी जान बचाई, उसी पैर ने मेरी जान बचाई, और जिसकी मैं प्रशंसा कर रहा था, जिस जिस सिंह के बारे में कह रहा था कि किसी भी जानवर के पास ऐसे सिंग नहीं है, इसके विपरीत जिन सुंदर सिंगों की मैंने बहुत प्रशंसा की थी वही सिंग लगता है कि मेरे मृत्यु का कारण बनने वाले हैं। क्या हुआ? क्योंकि सिंग तो उसके फंसे हुए थे, तब उसको पता चल गया कि अरे ये तो मुझको फंसा के रख दिया है, अब आगे नहीं बढ़ पा रहा है वो। तो उसको अपने मन में लगने लगा कि यही सिंह जो है जिसकी मैं तारीफ कर रहा था, प्रशंसा कर रहा था, वही जो है कहीं मुझको मौत के घाट ना उतार दे। तभी शेर भी दौड़ता हुआ वहां आ पहुंचा।
शेर तो देख लिया था उसको, पीछा करते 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 उस बीहड़ जंगल में वह भी पहुंच गया और देखा कि मेरा जो शिकार है वो तो फंसा हुआ है, आराम से उसको उसने मार डाला। तो ये थी कहानी और सार हम देख लेते हैं कथा का कि सूरत पर नहीं जाना चाहिए। आजकल हम लोग अधिकतर ऐसा ही करते हैं कि हम चेहरे को देखते हैं, किसी भी व्यक्ति के चेहरे को, जिसका चेहरा सुंदर है हम उसकी ओर आकर्षित हो जाते हैं। जरूरी नहीं जो बाहर से अच्छा हो वह भीतर से भी वैसा ही हो। हम बाहरी रूप को देखते हैं, बाहर से कैसा दिखाई दे रहा है, अट्रैक्टिव दिखाई दे रहा है, लेकिन अंदर चाहे वो खाने पीने की चीज हो, चाहे खुद व्यक्ति हो, लड़का हो, लड़की हो, मनुष्य हो, बाहरी रूप को हमको देखकर उस किसी भी व्यक्ति के अंदर के गुणों की कल्पना कभी भी नहीं करनी चाहिए। जो बाहर से दिखता है जरूरी नहीं कि वो अंदर से भी वैसा ही हो। बाहर से अच्छा दिख रहा है तो अंदर से भी अच्छा हो जरूरी नहीं है, और जो बाहर से भद्दा दिख रहा है, कुरूप दिख रहा है, वह अंदर से भी कुरूप हो, यह भी कोई आवश्यक नहीं है। जो बाहर से कुरूप दिखता है उसके अंदर के आचरण भी अच्छे हो सकते हैं। तो उसी को बताया गया है कि जो जैसा दिखता है वैसा नहीं होता है। बारह सिंगे को अपनी सुंदर सिंगों पर घमंड था, गर्व था, लेकिन वही उसकी मृत्यु का कारण बन गए। जबकि भद्दे दिखाई देने वाले पैर जो उसकी प्राणों की रक्षा हेतु दौड़ रही, दौड़ ही रहे थे। कहने का तात्पर्य है कि सूरत नहीं सीरत देखनी चाहिए, गुण को देखना चाहिए, चेहरे को नहीं देखना चाहिए, ये कहा गया है। सुंदर दिखने वाली कोई भी चीज कभी भी सहायक नहीं हो सकती है। कहा भी गया है कि मूर्खता का वास सौंदर्य में ही होता है, सौंदर्य विवेक रहित तो होता है, इसमें जरा भी संदेह नहीं है। तो सुंदरता के पीछे नहीं भागना है, पीछे किसके भागना है? गुण के पीछे, आचरण के पीछे। जो व्यक्ति का संस्कार है उसके पीछे हमको जाना चाहिए, ना कि उसके बाहरी स्ट्रक्चर को, चेहरे को हमको देखना चाहिए। तो इस कहानी से हमको यही सीख मिलती है कि, कि हमको सूरत को नहीं बल्कि सीरत को देखना चाहिए, बाहरी रूप को नहीं बल्कि अंदर के सौंदर्य को, आचरण को, व्यवहार को हमको जो है परखना चाहिए, मानना चाहिए। तो दोस्तों और बच्चों, यदि वीडियो आप लोगों को पसंद आया हो तो जरूर लाइक कर दें, शेयर करें, और जिन लोगों ने अब तक हमारे चैनल Education Ka Adda को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबा लें, जिससे हमारे अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप उसको देख सकें। धन्यवाद।